सो हेलो एवरीवन, ये आज के दिन का दूसरा वीडियो है। आज के दिन का पहला वीडियो ये रहा। अगर आपको इस वीडियो को देखना है, आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा एंड वीडियो के एंड स्क्रीन में भी आपको कार्ड मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप देख सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले 803 सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं, 800 का टारगेट था, टारगेट जो है वो आज हमें मिल चुका है, लेकिन अब अगला टारगेट होगा वो होगा 900 सब्सक्राइबर्स का। तो 900 सब्सक्राइबर्स का अगला टारगेट है, तो सब्सक्राइब करो जल्दी से ताकि 900 तक हम पहुंच सके। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। ये वीडियो होने वाला है एक कमेंट रिक्वेस्ट पे। तो अगर आपको भी किसी स्टॉक को लेकर के कोई डाउट है, जस्ट आप उस स्टॉक का नाम एंड साथ में आपको आ, क्या जानना है, क्या आपका क्वेश्चन है, वो आप कमेंट कर सकते हो। मैं उसके ऊपर एक डेफिनेटली एक वीडियो बना दूंगा। ओके, तो आ, ऐसा ही कुछ आज का कमेंट है। T T M L share के बारे में इन्होंने बोला है कि यार टी टी एम एल के बारे में बात किया जाए। देखो यार, सबसे पहली चीज़ I don't know आपने क्या देख करके आ, मतलब पसंद किया है, थोड़ा सा हो सकता है आपको रूड लगे, बट नो इश्यूज। ये जो है मतलब नॉर्मली ये देख करके समझ में आता है कि ये कंपनी कैसी है। तो देखो सबसे पहली चीज़, देखो I don't know आपने क्या देख करके सिलेक्ट किया है, अगेन थोड़ा रूड लगता है देखने में, बट इसमें मुझे ऐसा कोई भी चीज़ नहीं लगा जिसको देख करके लगे कि यार ये मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है, ठीक है। अब नेगेटिव चीज़ है बट है, और अगर आपको लेजिटली, मैं सही बता रहा हूँ, मतलब ऐसे दिल से बता रहा हूँ, ऑनेस्टली बता रहा हूँ, अगर आपको सही में ऐसा लगा कि ये अच्छा है कुछ हद तक, मतलब फिर भी अच्छा है, अगर आपको ऐसा लगा, ठीक है, तो मैं आपको बोलूँगा डेफिनेटली मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि इधर उधर की बात है, बट हाँ आप इस चैनल को जस्ट देख सकते हो, ठीक है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि कोर्स आप लो, ये करो वो करो, ऑब्वियसली कोर्स है भी नहीं, ठीक है। तो जो भी है आप इस चैनल को देखो, जस्ट इस चैनल के वीडियोस को देखो, जो भी वीडियोस आ रहे हैं ना आप बस इसको देख लो, ठीक है। आपको खुद ब खुद आ, मतलब समझ में आ जाएगा कि किस तरह से जो है आपको एनालाइज करना है, किस तरह से आपको बिजनेस देखना है, किस तरह से फंडामेंटल्स देखना है, किस तरह से टेक्निकल्स देखना है, क्या प्रोसेस रहने वाला है, सब आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। और स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। देखो अब ऑब्वियसली मैंने पहले ही आपको बता दिया कि मुझे ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा एंड इनफैक्ट बहुत लोगों को ये अच्छा नहीं लगेगा। और अब रीज़न बताना भी ज़रूरी है, तो क्या रीजंस हो सकते हैं। देखो मार्केट कैप, ठीक है, पंद्रह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, एक मिड कैप कंपनी है, ठीक है, एक मिड कैप कंपनी है, और मिड कैप कंपनी में रिस्क कम होता है, मतलब नॉर्मली लार्ज कैप से कम होता है, बट इसमें रिस्क मैं कहूँगा बहुत बहुत ज़्यादा है। मतलब इसमें रिस्क, इसमें बस रिस्क ही है, आपको इसमें रिवॉर्ड नहीं मिलेगा, ठीक है। ऐसा क्यों मैं कह रहा हूँ, अगेन वही सवाल आता है। सबसे पहले आप इसके क्वार्टर्स देख लो, मैंने सिर्फ क्वार्टर्स निकाला, मैं कुछ कंपैरिजन नहीं करने वाला हूँ, मैं सिर्फ आपको दिखाने वाला हूँ। आप देखो जितने क्वार्टर्स यहाँ पे हैं सारे के सारे क्वार्टर्स लॉस में है, आप देख रहे हो सारे के सारे क्वार्टर्स लॉस में, सब लॉस में। अच्छा आप बोलोगे यार ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखो, सारे ऑपरेटिंग प्रॉफिट प्लस में है, पॉजिटिव पॉजिटिव सारे ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। मैं बोलूँगा हाँ बिल्कुल सही है, आप भी सही हो मैं भी सही हूँ, बट uh, इसमें सवाल आता है ऐसा कैसे हो गया कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट इतना पॉजिटिव है एंड इतना इतना लॉस। मार्जिन तो बहुत अच्छा है, मतलब लगभग 44-45% के मार्जिन के आसपास अप्रॉक्सीमेटली रहता ही है। इसका सिंपल सा और एकमात्र रीज़न है यहाँ पे इंटरेस्ट। आप अगर देखोगे लगभग 400 करोड़ के आसपास का इंटरेस्ट ही आता है, आप समझ रहे हो, तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है। अब इतना ज़्यादा इंटरेस्ट क्यों है, तो मैं आ जाऊंगा प्रॉफिट एंड लॉस में। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख सकते हो, यहाँ पे जो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट पूरा मतलब आप देखो पॉजिटिव ही है ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ठीक है। अगर आप सेल्स देखोगे तो सेल्स में कोई ग्रोथ नहीं है, ठीक है, ऊपर से सेल्स आधा हो चुका है। पहले ये सेल्स जो है 3000 हुआ करता था, अब ये सेल्स एक हज़ार एक, मतलब पहले ये सेल्स जो है बहुत ज़्यादा था, अब जो है मतलब लगभग हज़ार के आसपास पहुंच चुका है, एक हज़ार, ग्यारह सौ, ग्यारह सौ पच्चीस। पहले ये होता था चौबीस सौ, छब्बीस सौ, मतलब पहले जितना होता था आज से 10-12 साल पहले जितना होता था उससे आधा हो चुका है। चलो एक बार मैं आपको कंसोलिडेटेड भी दिखा देता हूँ कि क्या हालत है। तो देख सकते हो इसमें तो डेटा ही अवेलेबल नहीं है, इसलिए मैं आपको जस्ट स्टैंड अलोन शो कर रहा हूँ, ठीक है। आपको रीज़न भी पता चल गया होगा। अब अगेन अगर आप यहाँ पे नेट प्रॉफिट देखोगे, आपको एक भी नेट प्रॉफिट यहाँ पे नहीं देखने मिलेगा पॉजिटिव में। ऊपर से कितने बड़े बड़े लॉसेस हैं, 9000 करोड़ का लॉस है, आप समझ रहे हो, 9800 मतलब लगभग 10,000 करोड़ का लॉस है, और जनरली 1000 2000 करोड़ का लॉस तो होता ही है, ठीक है। अगेन इसका रीज़न क्या है, इसका रीज़न है इंटरेस्ट। आप देखो इसमें इंटरेस्ट हज़ार पंद्रह सौ के आसपास का इंटरेस्ट ही आता है, आप देखो तो आ, इसका जो भी चीज़ है वो आपको पता चलेगा बैलेंस शीट पे। देखो यार, सबसे पहली बात आपको यहाँ पे नेट प्रॉफिट में लॉस होता हुआ देख करके आपको समझ जाना चाहिए था यार कि इतना लॉस है, मतलब यार देखो अगेन पहली बात तो ये कि अगर आप एक बिगिनर हो, ठीक है, तो आप इस चीज़ को, इस प्रोसेस को अप्लाई कर सकते हो कि अगर आपको नेट प्रॉफिट में लगातार लॉस दिख रहा है तो आप छोड़ दो उसे, ठीक है। लेकिन हाँ, एक टर्न अराउंड नाम का भी कुछ चीज़ होता है, ठीक है, कभी और बात करेंगे इसके बारे में। टर्न अराउंड मतलब जो लॉस था अब वो प्रॉफिटेबल बन जाएगा, मतलब कंपनी जो है लॉस टू प्रॉफिट आ जाएगी एंड फिर प्रॉफिट करने लगेगी। तो ये एक अलग चीज़ होता है। बट हाँ अगेन वही बात है यार, पहले आपको ए बी सी डी सीखना होता है, ठीक है, ए बी सी डी, फिर उसके बाद आपको उसको मैथ में A square plus B square plus two A B करके सीखना होता है, ठीक है। तो पहले आप नॉर्मल ए बी सी डी सीख लो, फिर ये वाला अलजेब्रा वाला ए बी सी डी सीख लेना, है ना। तो वही चीज़ है, पहले बिल्कुल बेसिक चीज़ है। नेट प्रॉफिट आपको नेगेटिव में दिख रहा है लगातार, क्यों नेगेटिव है, इतना ज़्यादा इंटरेस्ट है। तो इंटरेस्ट किस पे आता है, लोन पे आता है। आप बैलेंस शीट पे आ जाओ, आपको बोरिंग्स दिखेगा, कितने के बोरिंग्स है, 18,000 करोड़ के बोरिंग्स है, उन्नीस हज़ार, अठारह हज़ार करोड़ के बोरिंग्स है। मैंने इसके पहले वीडियो में ही कहा था, इसके पहले मैंने जो वीडियो अपलोड किया, जो मैंने आपको बताया कि आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा, वो वीडियो जो है वो आप ज़रूर से जा करके देखना, उससे भी आपको समझ में आएगा अगेन। एंड बोरिंग्स मैं आपको हमेशा कहता हूँ, मतलब जो लोग वीडियोस को देखते हैं रेगुलरली उनको पता होगा, बोरिंग्स खराब चीज़ नहीं है, लेकिन जब बोरिंग्स इस हद तक चली जाती है तब ये खराब क्या, दिस इज़ प्योर पॉइजन, आप समझ रहे हो, प्योर पॉइजन, थोड़ा मिलावट नहीं है, स्लो पॉइजन नहीं है, ये फास्ट है, फ्यूरियस है, प्योर है, सब है। अब देखो रिजर्व्स, आप देखो कितने के रिजर्व्स है, माइनस ट्वेंटी वन थाउजेंड, मतलब रिजर्व्स नेगेटिव में है, रिजर्व्स नेगेटिव में है प्लस इतने ज़्यादा बोरिंग्स है, आप समझ रहे हो। अगर ऐसा होता कि 21,000 करोड़ के रिजर्व्स होते, पॉजिटिव वाले की मैं बात कर रहा हूँ, अगर 21,000 करोड़ के रिजर्व्स होते अगर, और बोरिंग्स अगर होती अठारह हज़ार करोड़ की, मैं बोलता परफेक्टली फाइन, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ बोरिंग्स ज़्यादा है बट रिजर्व्स भी तो है, लेकिन यहाँ पे reserves minus twenty one thousand crore है, मतलब कंपनी खुद एक तो रिजर्व्स की मतलब खत्म हो चुके हैं, रिजर्व्स खत्म क्या माइनस में जा चुके हैं, वो भी इतना ज़्यादा, और उसके ऊपर से बोरिंग्स है। अगर आप बोरिंग्स भी देखोगे तो आई थिंक लॉन्ग टर्म में ही होगी, again long term short term में डिवाइडेड है, बट हाँ लॉन्ग टर्म में ज़्यादा है। और अगेन सी डब्ल्यू I P कुछ कुछ चलता है और इन्वेस्टमेंट्स ये सब तो खैर ठीक है, बट हाँ आप अगर देखोगे तो यहाँ पे मतलब रिजर्व्स और बोरिंग देख करके मतलब सिंपल सा बात है यार, आप खुद सोचो आपके पास आ, किसी आ, मतलब आपका मतलब कुछ आप काम वाम नहीं करते, आप ऐसे वेले बैठे हो घर पे, आप कुछ काम नहीं करते, कोई सर्विस नहीं करते, कोई जॉब नहीं करते, कोई आपका बिजनेस नहीं है, कुछ नहीं है, आप मतलब at the end of the month, मान लो मैं अपनी बात कर लेता हूँ, चलो मान लो मैं at the end of the month मैं जीरो कमाता हूँ, जीरो, मैं कुछ नहीं कमाता, मेरे पास ऑलरेडी ट्वेंटी वन थाउजेंड मान लो किसी के पास आ, मैंने किसी से पैसा लिया हुआ है और मैं मतलब मुझे पैसा देना है उसको, तो अभी मैं माइनस ट्वेंटी वन थाउजेंड में हूँ क्योंकि मुझे उसे देना है और ट्वेंटी वन थाउजेंड मेरे पास खत्म हो चुके हैं। और फिर मैंने क्या किया, मैंने अट्ठारह हज़ार का और लोन ले लिया, मतलब मैंने मतलब पहले मेरा माइनस ट्वेंटी वन था ही, अब उसमें और माइनस एटीन आ जाएगा, आप समझ रहे हो, तो ये चीज़ है। तो आ, आगे बढ़ते हैं इन्वेस्टर्स में, तो हाँ इसका share holding pattern no doubt अच्छा है, बहुत अच्छा है, सेवेंटी फोर परसेंट का शेयर होल्डिंग है, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगेन वही देखोगे कि पंद्रह हज़ार करोड़ की कंपनी है, शायद पंद्रह ही था, आ, हाँ पंद्रह हज़ार करोड़ की कंपनी है एंड उसमें एक भी F I S D I S नहीं है, मतलब आप देखोगे एफ I S फिर भी दो परसेंट है, डी I S तो बिल्कुल भी नहीं है। तो ये आपको एक तरह से बताता है कि कंपनी में गड़बड़ है, ठीक है। खैर ये सब तो हो गई थोड़ी और डिटेल वाली बात है। सबसे पहली चीज़, अगर आप एक बिगिनर हो, सिंपल, अगर आप एक बिगिनर हो, मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि वही टर्न अराउंड वाली बात है, ठीक है, क्योंकि आ, कुछ सर्टेन केसेस होते हैं जिसमें कंपनी पहले नेगेटिव जाती है, लॉस मेकिंग होती है, धीरे धीरे जो है वो टर्न अराउंड की तरफ बढ़ती है, मतलब वो लॉस टू प्रॉफिटेबल जाती है, ठीक है। कुछ कंपनीज होती है, कभी और बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन मैं बिगिनर वाली बात कर रहा हूँ। आपको सिंपल आना है प्रॉफिट एंड लॉस में, एंड यहाँ पे आपको देखना है नेट प्रॉफिट क्या इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, ये तो लॉस ही है, ठीक है, तो हटा, बात ही खत्म है, ठीक है। अगर नॉर्मल आप, मैं बिगिनर वाली बात बता रहा हूँ, अगर नॉर्मली आप आओगे किसी कंपनी पे, आप देख लेना अगर ये लगातार इंक्रीज हो रहा है, ठीक है, प्लस में पॉजिटिव है, मतलब प्रॉफिटेबल है और लगातार इंक्रीज हो रहा है, अगर सेल्स लगातार इंक्रीज हो रहा है, उसके बाद आगे आप कुछ देख सकते हो, ठीक है। ये दो तो आप समझ लो इंपॉर्टेंट है ही, और अगेन लॉस है तो क्या ही आर ओ ई आएगा, है ना, तो वो वो चीज़ है। बाकी टेक्निकल्स देख करके भी आप समझ सकते हो, ठीक है। मैं आपको बता रहा हूँ कि आप एज अ बिगिनर कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो, ठीक है। और।
यहाँ पे अगर देखोगे तो ये प्योर पंप एंड डंप वाली चीज़ है, ठीक है। उसके बाद फिर से मतलब ये चीज़ आपको पता होगा कि एक बार जो है पहले बहुत पंप करके उसको डंप कर दिया जाता है, फिर उसके बाद हल्का पंप किया जाता है, उसके बाद जो है उसे छोड़ दिया जाता है, फिर हल्का हल्का पंप होते होते वो खत्म हो जाता है, ठीक है। और अभी वही चीज़ें आप देखो, ये पूरा पंप किया गया इसको, ठीक है, उसके बाद ये पूरा नीचे आ गया, उसके बाद फिर ये ऊपर गया, फिर नीचे आ गया और अब ये खत्म हो चुका है, ठीक है, इसमें कुछ अब बचा हुआ नहीं है। और आप ऐसा चार्ट देख करके देखो, चार्ट देख करके तो मैं नहीं, लेकिन हाँ ये जो आप देख रहे हो ये चीज़ें जो आपको यहाँ पे सिर्फ डॉट डॉट्स दिख रहे हैं ना, ये डॉट डॉट्स, ये डॉट, इस मतलब ऐसे अगर आपको कहीं पे दिखता है तो समझ लेना वो पंप एंड डंप वाली ही चीज़ है, ठीक है। खैर तो अगेन मैं आपको वही बोलूँगा, वीडियो तो यहीं पे एंड होता है, मैंने बता दिया कि आपको कैसे आइडेंटिफाई करना है, तो वीडियो तो यहीं पे एंड होता है। बट एक चीज़ मैं आपको ज़रूर कहूँगा, honestly again no no recommendation at all, मैं बाई बाइंग सेलिंग होल्डिंग कुछ मैं टिप रिकमेंडेशन कॉल कुछ नहीं दे रहा हूँ, ठीक है, कोई भी टिप रिकमेंडेशन मैं नहीं दे रहा हूँ। आप वीडियोस को देखा करो, ठीक है, एजुकेशनल पर्पस से काफ़ी इंटरेस्टिंग आपको लगेंगे ये वीडियोस, देखा करो वीडियोस को, आपको भी कुछ समझ में आएगा और हमें भी फ़ायदा होगा थोड़ा सा। खैर जो भी है एंड करते हैं वीडियो को। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और कमेंट कर देना आपको अगर कोई स्टॉक के बारे में डाउट है तो मैं उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। और जय हिंद एंड thanks for watching.